गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे जूम ऐप के बारे में कि कैसे अगर आपको कोई इनवाइट करे तो कैसे ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए आपको प्ले स्टोर पे जाना है, आपको जूम ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। जैसा कि आप यहाँ पे लिखेंगे जूम क्लाउड मीटिंग, जैसा कि मैंने ऑलरेडी लिख रखा है, तो मैंने डाउनलोड कर रखा है, इसलिए आपका इस तरह से प्रोफाइल नहीं आएगा। आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। इंस्टॉल करते ही आपको जाना है आपके, आपको मिल जाएंगे आपके मोबाइल स्क्रीन पे। तो इस मोबाइल स्क्रीन पे आप ऑन कर सकते हो। ऑन करते ही आपको इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। आपको अगर किसी ने इनवाइट किया है तो जैसे कि व्हाट्सएप पे आप किसी ने इनवाइट किया तो आप जा सकते हैं, व्हाट्सएप पे जाइएगा, आपको जिस जगह पे इनवाइट किया वहाँ पे देखिएगा। जैसा कि मुझे इन्होंने इनवाइट किया है तो आप दो तरीक़ा से जूम को ऐप को मीटिंग में जा सकते हो। पहला कि आप इस लिंक पर क्लिक कर सकते हो, जैसा कि मैंने किया। लिंक पर क्लिक करते ही आप पहुंच जाओगे जूम के ऐप पे। वह जस्ट कुछ सेकेंड के लिए आपको वेट करना पड़ेगा। जैसे ही ये प्रोसेस कंप्लीट होता है आपको ये ओपन करने के लिए बोलेगा, आप ओपन कीजिएगा इसे और आप डायरेक्ट पहुंच जाएंगे जूम के मीटिंग पे। और यहाँ पे आपको काम करना है कि ये प्रोसेस को जो हेडफोन की तरह दिख रहा है, जो राइट साइड लेफ़्ट साइड में जो कॉर्नर में वाईफाई एंड कैलकुलेटर डाटा को इसे ऑन करना है। ऑन करते ही इस बटन को आपको ऑफ करके रखना है, क्योंकि आप जो भी बोलोगे उधर सुनाई देगा, इसीलिए इस बटन को ऑफ करके रखना है। सेकंड में आपको देख रहा है वीडियो स्टार्ट स्टार्ट वीडियो, इसे भी आपको ऑफ करना है क्योंकि इससे वीडियो क्लियर आता है। अगर आपको बोला जाए कि आप वीडियो ऑन करें तो आप वीडियो ऑन कर सकते हो, और नहीं तो अगर आपको बोला जाए कि आप माइक ऑन कर सकते हो जिससे आपका आवाज़ वहाँ पहुँचे, तो इस इस बटन को आप क्लिक कर दीजिएगा, ये म्यूट ऑन म्यूट कर सकते हो आप। और नेक्स्ट में है आपका यहाँ पे शेयरिंग का। शेयरिंग का ऑप्शन आपको जब तक ना बोला जाए तब तक आप मत कीजिएगा। और यहाँ पे पार्टिसिपेट देख सकते हो कितने लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा। अगर आप कुछ कुछ लिखना चाहते हो तो चैट ऑप्शन में जाके यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हो। ये रहा जूम का कुछ इन्फॉर्मेशन। और एक तरीका से आप जा सकते हो, वो ये तरीका है कि आप जिन्होंने आपको इनवाइट किया, यहाँ पे आपको मीटिंग आईडी या पासवर्ड दिखाई दे रहा होगा, तो इस मीटिंग आईडी पे आप क्लिक करोगे और जूम पे जाओगे। जैसा कि मैं इसे एंड कर देता हूँ पहले, और जैसा कि इस तरह से आपका इंटरफेस खुलेगा तो आप जस्ट ज्वाइन कीजिएगा। ज्वाइन करते ही आपको जो मीटिंग आईडी दिया गया है वो मीटिंग आईडी यहाँ पे पेस्ट कर लीजिएगा और जस्ट यहाँ पे आप नाम दे सकते हो, और तो अच्छा रहेगा क्योंकि आप उनको पता चलेगा कि आपने यहाँ ज्वाइन किए हो। इस ज्वाइन पे क्लिक करना है। ज्वाइन पे क्लिक करते ही।
आपसे पासपोर्ट माँगता है तो आप पासपोर्ट दे सकते हैं। जैसा कि यहाँ पे पासपोर्ट नीचे देख नीचे देखा हुआ है, देख सकते हैं आप यहाँ पे पासपोर्ट दिया हुआ है F E T A two A, ये मेरा पासपोर्ट था। तो इस वहाँ पे आपसे पासपोर्ट मांगेगा, वो आप उसको दे के ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि ये मैंने कंडक्ट किया है तो मुझे पासपोर्ट की ज़रूरत नहीं है, इसीलिए। तो सेम यहीं तक प्रोसेस है, आपको इस तरह से ज्वाइन करना है जूम ऐप को। तो thank you so much. Information अच्छा लगा हो तो अपने टीम में शेयर कीजिए, लोगों से शेयर कीजिए कि आप इस तरह से ज्वाइन कर सकते हो और इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। और आज के डेट में सभी लोगों को अपने बिजनेस के लिए, अपने स्कूल लाइफ के लिए या टीचिंग के लिए, हर चीज़ के लिए बहुत ज़रूरी है जूम ऐप। तो इस तरह से आप ज्वाइन कर सकते हो। Thank you so much. Video अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा।